गोलियों से घायल पुश्पा हुआ तिरुपती जेल से फरा इसी कोशिश में पुलिस ने पुश्पा पर बरसाई गोलियां पता चला है कि पुश्पा गंबी रूप से जखमी हुआ है शेशाचलम की जंगलों में पुश्पा को ढूणने के लिए पुलीस ने एक स्पेशल यूनेट डिपलॉई की है भावरा पेट की पहाड़ी उपर पुलीस ने पुश्पा की कुछ कपड़े बरामत किये खून से लटपत शोर्ट पर मिले आठ गोलियों के निशान पुलीस के हाथों पुश्पा की हत्या की अफवाओं की वज़े से आप देख सकते हैं चित्तोर और तिरुपती के कई लागों में दंगे शुरू है और आप अभी स्क्रीन्स पर देख सकते हैं किस तरह पुश्पा की समझतक हजारों की दादा की तरह पर अब दर आये हैं आठ गोलिया लगी हैं किसी भी इंसान का बच पना नामुम्किन है पुलीस की पुश्पा को मारने की एकसाज इस्ती है सब पस यह देख रहे हैं कि पुश्पा पैसे किस तरह का मता था पंठुमला मिटीय का पुश्पन ने पैसो का क्या है मेरे बेटी का हार्ड ओप्रिशν हुआ उसका पैसा पुश्पा नहीं दिया बजताई, अब यह घिख है बेटी के शादी पुष्पा नहीं करवाई बटाए, पुष्पा नहीं हमारी ये घर बनदाए अरे, वो आमगरीबों को खाना खिला था पुष्पा, खिलागो, पुष्पा एक महीने के बाद भी दंगे जा रही है कई इलागों में अभी भी सेक्शन 144 लागू है कुछ लोगों का मानना है कि पुष्पा अब जिन्दा नहीं है अफवा ये भी है कि वो जैपैन, मलेशिया या चाइना में कहीं हो सकता है पुष्पा की बाडी छुपा कर क्या पुलिस हमें गुमरा कर रही है आखिर पुष्पा है कहां ब्रेकिंग नीम्स जंगलों में लगाए गए वाइल लाइफ सर्वलेंस कैमरा का वीडियो हमारे चैनल ने अभी प्राप किया है ये कैमरा जो शेरों को मॉनिटर करते हैं अगर जंगल में कोई जानवर दो कदम पीछे ले तो समझो शेर आया है लेकिन जब शेरी दो कदम पीछे ले तो समझो पुष्पा आया है पुष्पा का कुछ रही हुआ पुष्पा सिंदा है नाना अब रूल पुष्पा का अब रूल पुष्पा का रही हुआ है